मैं पूरे सम्मान के साथ मोहन भागवजी से पांच प्रश्न पूछना चाहता हूँ और आपका समर्थन चाहता हूँ अगर मैं कोई गलत प्रश्न पूछे तो बता देना और सही प्रश्न पूछे तो मैं आपसे हाथ खड़ा करवा के पूछूँगा मेरा पहला प्रश्ण है मोहन भागवजी से जिस तरह मोदी जी देश भर में लालच देके या EDBIS, ED और CBI की धंकी देके धराके दूसरी पार्टी के नेताओं को तोड़ रहे हैं पार्टीयां तोड़ रहे हैं सरकारें गिरा रहे हैं क्या ये देश के लिए सही है मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या आप नहीं मानते कि ये भारतिय जनतंत्र के लिए हानिका रखे पूछना चाहिए कि नहीं पूछना चाहिए मोहन भागवजी से मेरा दूसरा प्रश्ण है उनसे देश भर में सबसे भ्रष्टाचारी नेताओं को मोदी जी ने अपनी पार्टी में शामिल करवा लिया जिन नेताओं को कुछ दिन पहले मोदी जी ने खुद सबसे भ्रष्टाचारी बोला जिन नेताओं को अमिठ्शा जी ने खुद भ्रष्टाचारी बोला कुछ दिन के बाद उनको BJP में शामिल करा लिया मैं मोहन भागवत जी से पूछना चाहता हूँ क्या इस प्रकार की राजलीती से आप सहमत हो क्या आपने कभी ऐसी BJP की कल्पना की थी पूछना चाहिए की नहीं पूछना चाहिए मोहन भागवत जी से मेरा तीसरा प्रशन है मोहन भागवजी से बीजेपी आरेसेस की कोख से पैदा हुई है कि नहीं है कहा जाता है ये देखना आरेसेस की जिम्मेदारी है कि बीजेपी पथभरष्ट ना हो मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या आप आज की बीजेपी के इन कदमों से सेमत हैं क्या आपने कभी मोधी जी से ये सब ना करने के लिए बोला मोहन भागवजी बताएं कि क्या आपने मोधी जी को ये सब गलत हरकते करने से रोका कभी पूछना जी यह नहीं पूछना जी है मेरा चौथा प्रश्ण मोहन भागवत जी से जेपी नड़ा जी ने लोगसभा चुनाव के दोरान उन्होंने कहा कि बीजेपी को अब आरेसेस की जरूरत नहीं है आरेसेस बीजेपी की मा समान है है कि नहीं है क्या बेटा इतना बड़ा हो गया कि मा को आखे दिखाने लग गया क्या बेटा इतना बड़ा हो गया कि आज मा को आखे दिखाने लग गया जिस बेटे को बाल पोस्त के बड़ा किया जिस बेटे को प्रधान मंत्री बनाया आज वो बेटा कलट के मा को अपनी आँखे दिखा रहा है मात्र तुल्य संस्था RSS आज वो बेटा अपनी मात्र तुल्य संस्था को आँखे दिखा रहा है मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ जब नड़ा जी ने ये कहा तो आपके दिल पे क्या गुजरी आप ज़रा बताईए इस देश को क्या आपको दुख नहीं हुआ मैं RSS के हर कारे करता से पूछना चाहता हूँ जब नड़ा जी ने कहा कि हमें RSS की जुरूरत नहीं है क्या RSS के हर कारे करता को दुख नहीं हुआ मेरा पांचवा प्रश्न मोहन भागवजी से मैं कहना चाहता हूँ आप भी लोगों ने मिलके कानून बनाया था कि 75 साल के होने पे कोई भी व्यक्ति रिटायर होगा इस कानून के तहट आडवानी जी को रिटायर कर दिया मुरली मनोर जी जैसे बड़े बड़े नेताओं को रिटायर कर दिया बीसी खंडूरी जी को रिटायर कर दिया कलराज मिश्रु को रिटायर कर दिया शांता कुमार को और पता नहीं कितने लोगों को रिटायर कर दिया अब अमिच्छा जी कह रहे हैं कि ये नियम मोधी जी पे लागू नहीं होगा तो मैं मोहन भागवजी से पूछना चाहता हूँ क्या आप इससे सहमत हो कि जो नियम आडवानी जी पे लागू हुआ वो मोधी जी पे लागू नहीं होना चाहिए आप ये पूछना चाहते हैं कि नहीं पूछना चाहते हैं पूरा देश आज मोहन भागवजी से ये प्रश्न पूछना चाहता है